ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें A1 News TV नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबाए और नोटिफिकेशन के लिए दिये गए बैल आइकन पर क्लिक करें हमारे वीडियोज को लाइक, शेर और कमेंट करें नमस्कार, मैं हूँ मेगा वर्मा, A1 News TV में आप कास्वागत है आज का ये हमारा खास प्रोग्राम सिर्फ कपल्स के लिए है चलिए शुरुआत करते हैं स्पेशल प्रोग्राम के प्यार इशक और मुहब्बत, ये वो एसास हैं जिन से दुनिया शुरू होती और इनी पर खत्म लेकिन प्यार का एसास कराने के लिए उसे जाहिर भी करना होता है और जाहिर करने का तरीका है किस, यानी चुमबन हमारे किस करने के तरीके से पदा लग जाता है हम किस से कितना प्यार करते हैं वैसे हम किस किसी को भी कर सकते हैं जिन से हमें प्यार होता है लेकिन आज हम यहाँ उन किसिस के बारे में बात करेंगे जो आप अपने पार्टनर्स यानि अपने लब वन्स को करते हैं लब किस ये किस बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता और नर्मी से किया जाता है और इस किस में आपके प्यार के साथ आपकी सोच भी छलगती है कि आप अपने पार्टनर से क्या चाहते हैं। ये कहना गलत नहीं है कि ये किस प्यार से भरी होती है। वेंपायर किस, जैसा इसका नाम है, ठीक उसी तरह से ये किस की जाती है, सेक्स को और ज्यादा सेक्शुल बनाने के लिए ये किस की जाती है, और इसका असर काफी देर तक रहता है, ये किस गर्दन पे हलका सा दाद गड़ा कर किया जाता है, लिजर्ड किस, याνि जिस तरह से छिपकिली अपनी जीप को अंदर बाहर करती है, ठीक उसी तरह से इसे किया जाता है, इसमें आप अपने पार्टनर की जीप को अपने मूं में डालते हैं और निकालते हैं, ये किस करने से आपके अंदर रूमांच पैदा होता है, और आप पार्टनर को रोक नहीं सकते एंजल किस बेहदी रोमैंटिक होती है क्योंकि ये धीरे से पलकों पे की जाती है किसी को जगाने और गुडबाई करने के लिए ये बहुत ही रोमैंटिक तरीका है तो जब आपका पार्टनर रोमैंस के मूड में हो तो उन्हें ये किस ज़रूर दे बाइटिंग किस जब आप सेक्स करना चाहते हैं मगर आपके पार्टनर का मूड ना हो तो ऐसे में बाइटिंग किस उसके मूड को बहतर कर सकता है इस किस में अपने पार्टनर की जुबान को हलके से दबा लिया जाता है वो भी कुछ सेकंड्स के लिए फर इसका असर देखिए क्या करिश्मा होता है ये किस आपके अंदर सेक्स करने की चाहत को पैदा करता है स्पाइड मैन किस इस किस में दोनों की पुजीशन एक जैसी ना होकर एक दूसरे के उलट होती है मतलब की दोनों के पैर अलग-अलग दिशाओं में होते हुए होठो का नचला हिस्सा उपरी हिस्से को सपर्ष करता है आपको बता दें इस किस के बाद आप खुद को रोक नहीं पाएंगे और एक दूसरे के आगोश में से किया गया किस आपको सेक्स की तरफ ले जाता है तो फिर जब कभी आपके पार्टनर मूड में ना हो तो आप इन में से कोई भी किस कर सकते हैं और अपनी सिंधगी में प्यार भर सकते हैं ये जानकारी आपको ज़रूर बसंद आई होगी जल्दी मिलती हूँ आप से एक और इंट्रेस्टिंग टॉपिंग के साथ नमस्कार